नमस्कार नहीं कम हो रही राहुल गांदी की मुश्किले अब पटना कोड से समन बार एप्रिल को बुलावाद जानिये क्या है मामला सारे मोधी सरनेम वाले चोर है 2019 में राहुल गांदी ने यह भयान दिया था इसके बाद अभी हाल में उन्हें गुजरात के सुरत के कदालत ने दो साल की सजा सुनाई है सजा सुनाए जाने के बाद उनकी लोकसवा सदशता भी समापत हो गई है उन्हें सरकारी बंगला खाली करने का भी नोटिस मिल गया इसके बाद भी यह मामला उनका पीछा नहीं छोड़ रहा है गुजरात के बाद अब पतना की एक दालत ने इस मामले में राहूल गांदी को समन किया है और उन्हें 12 एप्रिल को हाजीर होने के लिए कहा है रहूल गांदी के खिलाफ इस मामले को बीजेपी नेता और पुर्वाव मुख्यमंत्री सुशिल कुमार मोदी ने पतना की कोड में 2019 में दर्श कराया था सुशिल मोदी ने इस मामले में आरोप लगाया है कि रहूल गांदी ने सारे मोदी सरनेम वाले चोर है कहकर पुरे समुदाय का अपमान किया है धन्यवाद